हेलो सुट्वेट्स कैस आप सभी लोग आज हम साइंस का चैप्टर सेवन करने वाले इसका नाम है नुटुरिशन एंड डाइट इसके हम कुश्चन से राज करने वारे हैं ठीक है तो इसमें दोगो पहला क्या है फिल इंदा ब्लैंक्स इसमें है आपको दे प्रोसेश ऑफ इंटेख ओफ फूड अं उटीलेजेगिश एट फॉर आलाइफ फ प्रोसेश इस कॉल नुटुरिशन क्या बूल रहे हैं याँ पर कि जब हम खाना खाते हैं और खाने के बाद हम उसका यूज़ करते हैं अपने बौडी के फंक्शन जो हमारे रहते हैं उसके लिए यूज करते हैं रोस के काम के लिए यूज करते हैं in short जो आप खाना खाते हो उससे जो आपको उडजा जो energy मिलती है उससे आप जो भी काम करते हो आपको इसे जो हम बोलते हैं nutrition ठीकिए उस खाने जो खाने मुझा मिलते हैं उसको हम नुट्रिशन बोलते हैं जिसे हम हिंदी बोलेंगे पोशड सिगन क्या है all the substances in our body in our food which are useful for various bodily processes are called nutrients क्या बोलें जो हमारे खाने में जो substance रहते हैं जो चीजे रहते हैं जो हमारे body के अलग-अलग function में help करते हैं तो उस चीज को हम बोलते हैं ठीक है अब देखो थर्ड क्या है आपको carbohydrates and fats provide energy to our body आपका answer क्या है energy क्या होले और जो fat है हमारे body को energy देते हैं उठ जा देते हैं अभी देखो आपको fourth में क्या दिएगे in a balanced diet all the nutrients are present in the adequate proportion क्या होले जो एक balanced diet रहती है उसमें जो भी nutrients रहते हैं वो बराबर मात्रा में रहते हैं अब fifth में क्या है in the food pyramid cereals are given the maximum space because they fulfill our energy carbohydrates dietary requirements क्या होले जो food pyramid होता है उसमें cereals को सबसे जादा जगा इसके लिए दी जाती है क्योंकि वो हमारे शरीर की कई जरूरतों को पूरा करते हैं जिसके energy देना carbohydrate देना dietary यह सारी चीज़े हमारी पूरी होती है इसमें और भी answer आ सकते हैं अब देखो six में क्या है intake of more food than necessary causes obesity क्या ओल रहे हैं कि जितना आपको खाना चाहिए अगर आप उससे जादा रोज खाना खाऊगे तो आपको obesity होगी मतलब आप मोटे होगे ठीक है अब second क्या आपको spot the following table of vitamins and minerals क्या बोल रहे हैं यहाँ पर आपको पता लगाना है कि vitamins कौन से milk यह क्या है minerals like calcium and phosphorus and vitamins A, B, D यह सारी चीज़े milk में present रहती है ओके अब थर्ड क्या है causes and symptoms of night blindness scurvy, rickets, bury, bury, bury देखो अब यह सारी चीज़ों को हमें causes क्या है वो बताने है और इसके symptoms क्या होते है वो बताने है causes मतलब इसकी वज़ा क्या है symptoms मतलब हमें कैसे पता चले है का वो दिखता नहीं है तो क्या है इसका cause क्या है deficiency of vitamin A जिसके शरीर में vitamin A की कमी हो उसके साथ ऐसा हो तो इसके symptoms क्या है inability to see in dim light मतलब कि वो dim light में अगर light थोड़ा कम रहे है ज्यादा light नहीं रहे तो उसे अच्छे से दिखाई नहीं देता है ठीक है अब देखो क्या है आपको उसके बाद है हमें scurvy यह क्या रहत है किस वज़े से होता deficiency of vitamin C अगर शरीर में vitamin C की कमी हो तब यह भी बिमारी होती है इसके symptoms क्या है bleeding gums जो आपके gums है मसूडे है उसमें खून निकलता है फिर क्या rickets कैसे होता है यह होता है deficiency of vitamin D जब आपके शरीर में vitamin D की कमी रहे तब बिमारी होती है इसके symptoms क्या है softening of bones आपके जो bone रहेंगे वो कैसे रहेंगे कमजोर हो जाएंगे causing pain and fracture और आपको अक्सर आपके bones में आपकी हडियों में दर्द होगा fracture हो जाएगा छोटी सी चोट से अब देखो last में क्या है यहाप है very very यह बिमारी कब होती है deficiency of vitamin B1 जब आ दिमाग चलना सब्सक्राइब कम हो जाता है अब देखो fourth में क्या है आपको fourth में foods required to prevent the above diseases क्या बहुत है ऐसे खाने हमें कौन से ऐसे खाने चाहिए जो उपर दी गई बिमारी को कम करें देखो पहला क्या है foodstuffs to prevent night blindness क्या बहुत है जो रात को healthy light में जिससे कम दिखता है वो क कौन सा खाना खा सकता है कि उसको बराबर से portion मिले उसको यह बिमारी कम हो क्या है red and yellow vegetables and fruits क्या बहुत है लाल और जो पीले vegetables होते हैं और fruits जो होते हैं वो खाने से बिमारी कम होगी leafy vegetables milk butter जो पत्तियों वाली सबजिया रहती है दूद और butter मक्षन यह खाने से बिमारी कम होती अब ही देखो आगे क्या है foodstuffs to prevent scowee देखो scowee जो बिमारी है उसको कम करने के लिए में कौन से खाने की ज़रूत पड़ेगी कौन सा खाना हम खाएंगे हमें वो वाइटमीन मिलेगी दो scowee हमने उपर देखा था ना जिससे क्या था breeding gums मसूड में खून निकलता है तो क्या foodstuffs to prevent rickets क्या बोले जो रिकेट्स बीमारी है जिसमें हमारे हड़ी कमजोर होती है और अक्सर फ्रेक्शर हो जाती है तो यह कैसे हमारी कमी होगी पूरी होगी इसमें जो कमी है sunbathing milk butter fish meat eggs इसमें हमें सूरज के जो धूप रहती है उसमें जाना चाहिए बैठना चाहिए और दूद मक्खन मचली मास मतलब मीट और अंडे खाना चाहिए इससे जो कमी रहती है शरीर में इस वाइटमिन की कौन सा वाइटमिन है देखो वाइटमिन डी की जो कमी रहती हो पूरी होती है ठीक है अब लास्ट में क्या foodstuffs to prevent berry berry अब देखो यह बीमारी जिसमें हमारे दिमाग में problem होती है इसको अगर कम करना है तो क्या खाना चाहिए हमें cereals nuts pulses milk meat fish हमें cereals खाने चाहिए nuts खाने चाहिए दाल जो रहती है वो खाना चाहिए दूद मास मच्छी यह सब चीज़े खाने चाहिए अब देखो फिफ्ट में क्या है causes of anemia जो anemia बीमारी होती है उसका cause क्या है उसका reason क्या है तो देखो इस बीमारी में क्या होता है जो शरीर में red blood cell की कमी होती है तो इसे देखो कैसे पूरा यह क्यों होती है बीमारी deficiency of iron and vitamin b12 हमारे शरीर में जब iron और vitamin b12 की कमी रहे तब यह बीमारी होती है six के essential minerals and healthy bones and teeth देखो क्या बोले कि हमारे शरीर में अच्छे से minerals रहे और हमारे जो bones जो हड़ी है और जो दात है वो healthy रहे स्वस्त रहे तो यह कैसे होगा calcium and phosphorus और phosphorus यह जब हमारे शरीर में अच्छे से रहेगा तो देखो यहां पर क्या बोले है कि हमारे शरीर में जब vitamin A की कमी होती है तो कौन सा sensory organ पे असर पड़ता है तो आ हमारे आख पे असर पड़ता है ठीक है अदो question number 3 में क्या है choose the correct alternative हमें यहां पे सही जो alternative है वो choose करना हो चुनना है पहला क्या है pulses are good source of proteins आपका answer क्या प्रोटीन यहां पे आपको सारे answer दिये हमें pulses से हमें क्या मिलता है प्रोटीन मिलता है ठीक है अब second क्या है cereals provide maximum energy to the body तो आपका answer क्या है cereals यहां पे option आपको है cereal leafy vegetables water आमला तो आपका answer क्या है cereals cereals हमें हमारे body को बहुत जादा energy देती है ठीक है अब थर्ड में क्या है goiter is caused by deficiency of the mineral iodine आपका देखों यहां पे option दि thyroid बिमारी होती है गले के नीचे सूजान आ जाती है तो यह बिमारी किस से होती है iodine से होती है तो हमने iodine चूज करके लिखा फूद क्या है चौकलेट is a type of junk food हमें यहां पर option में कहा दियता है orange milk भाकरी चौकलेट तो औरेंज मिल्क भाकरी यह junk food नहीं यह अच्छा खाना है junk food है chocolate तो इसके लिए हमने यहां पर चौकलेट लिखा है फिफ्थ में क्या है भी देखो vitamin K is essential for blood clotting क्या बोल रहे हैं यहां पर कि vitamin कौन सा है A, B, E या K तो हमारा answer का है A, K, K तो क्या है vitamin K essential है blood clotting के लिए उससे blood clotting होता है ठीक है? ब्लड जम जाता है और फॉर्थ क्या है? Use the food permit, select food items of your choice for three days conditions देखो क्या बोले? आप यह food permit हमारे textbook में दिये गए है इसको choose करो और आपको आपको तीन दिन का खाना इसमें से choose करना है कि तीन दिन देक आप यह खाओगे तीन दिन के लिए तो तीनो टाइम का जो तीन दिन का खाना रहेगा वो कैसा रहना चाहिए? उसमें variety रहना चाहिए अलग-अलग type की यह नहीं है अगर आप इसमें choose करो खाली meat, खाली जो mass है वही choose कर लो यह तो खाली मच्छी choose कर लो यह तो खाली fruits नहीं आपको सब add करना तो यह आपको खुद से लिखना है answer, आप क्या खाना पसंद करोगे और सब में से आपको थोड़ थोड़ चूज करना है, चूज करके आपको लिखना है, तीन दिन का खाना, ठीक है? आप दो को fifth में क्या है, यहाँ पर answer the following questions, पहला question क्या है, what is the use of food for living things, क्या बोले है? जो उर्जा के लिए हमारे बोड़ी को एनरजी मिले, for the growth of बोड़ी हमारे शरीर के लिए, बढ़ने के लिए, to carry out day to day functions of the body, रोस का काम हमारे बोड़ी जो है अच्छे से कर पाए, इसके लिए ज़रूरत है, to develop resistance against disease, बीमारियों से लड़ने की शक्ति आए, इसके लिए ज़रू आप देखो, second क्या है आपको, what is kilocalories, how many kilocalories do you require per day, क्या बोले है, kilocalories क्या होता है, और हर रोज आपको कितनी kilocalories चाहिए, तो आपका अंसर क्या है, unit of energy obtained in the form of heat from the dietary food, stuffs consumed, is called kilocalories, क्या बोलने है, कि जो energy हमें मिलती है, unit of energy जो हमें मिलती है, जो भी खाना हम खाते है, उसको kilocal calories बोलते हैं, आगी क्या है, आगी क्या है, आगी क्या है आपको, growing children like us need about 2000 to 2500 calories of energy per day, क्या बढ़ते हुए बच्चे, जैसे कि आप, आपकी एज वाले जो बच्चे हैं, 13 साल, 12 साल, ये बच्चे लोग को चाहिए रहती है, हर रोज 2000 से 2500 calories, ठीक है, थर्ड में क्या भी आपको दो, what are probiotics, in what form do we take inner diet, क्या बोले हैं, कि probiotics क्या होते हैं, और इनको हम अपने खाने में किस तरीके से लेते हैं, तो answer क्या है, the useful microorganisms which are present in our digestive system are called probiotics, क्या बोले हैं, कि जो useful microorganisms, जो हमारे digestive system में रहते हैं, उन्हों probiotics बोलते हैं, these microorganisms produce vitamins naturally in our body, क्या बोले हैं, यह जो microorganisms है, यह naturally हमारे शरीर के अंदर, क्या बनाते हैं, we take these in the form of buttermilk and yogurt और curds, क्या बोले हम इनको buttermilk जो रहता है, वो दही जो रहती है, वो इनके रूप में हम, इसके रूप में हम इनको अपने शरीर में लेते हैं, ठीके, आप देखो क्या है, fourth, what is the significance of the balanced diet, क्या बोले है, एक balanced diet रहती है, उसका फायदा क्या होता है, क्या है देखो, significance of balance diet, क्य जो आपके काम करने की चमता रहेगी, balanced diet होने को जैसे वो बढ़ जाएगी, the physical and mental health is well preserved, और आपकी जो शारीरिक और जो दिमाग के जो स्वास्त रहेगा, वो जादा अच्छा हो जाएगा, there is increased capacity to fight against disease, और आपके शरीर में बीमारियों से लड़ने की ताकत बढ़ जाएगी, the body achieves proper growth, और आपके body के आपके शरीर के अच्छे से बढ़ेगा, अगर आप proper balanced diet खाओ, फिफ्टिया, what is junk food, what happens if we take excess of junk food, क्या बोले, junk food क्या होता है, अगर हम बहुत जादा junk food खाने लगे तो क्या होगा, आपका answer क्या है, the food that does not give any nutrition but just gives excessive calories is called junk food, क्या बोले, ऐसा खाना जो हमें nutrition नहीं देता है, लेकिन उसको खाने से हमें बहुत जादा calories मिलती है, chocolates, noodles, burger, pizza, soft drinks, and packaged snacks are all types of junk food, क्या बोले है, chocolate हो गया, noodle हो गया, burger हो गया, pizza हो गया, soft drinks है, Pepsi, Coca-Cola, Maza, Fruity, यह सब हो गये, जो भी packet में खाना आता है, यह सारे होती है, junk food, Due to eating these food, steps, or body experiences, shortage of proteins, vitamins, and minerals, which leads to malnutrition, क्या बोले है, इनको बहुत जादा खाने से हमारे शरीर को, जो vitamin, protein, minerals है, इसकी कमी होती है, जिसे malnutrition होता है, Due to excessive calories, it cause obesity, बहुत जादा calories होने से हमें obesity होती है, हम मोटे हो जाते हैं, और healthy severely affected due to junk food, हमारे स्वास्त पर बहुत बुरा असर प बुसमें कहा है, how to avoid obesity, क्या बहुत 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 जादा खाना बहुत जादा खाना भी नहीं खाना चाहिए, अगर आपको भूक नहीं लगी रहे, तो मत खाओ, जबरदस्ती नहीं खाना चाहिए, regular fitness exercise are necessary, हर रोज exercise करना जरूरी है, outdoor games, cycling, walking, instead of using cars are some of the ways to keep away from obesity, क्या बहुत बाहर खेलना, cycling करना, चलना, car की जगा, चल कर कहीं जाना है, थोड़ी दूर पर तो वहां जाना, यह सारी चीज़े हैं, obesity से दूर रहने के लिए, eating fruits, vegetables, whole grains and fiber is essential to keep away from obesity, क्या बहुत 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 ब यह सारी चीज़े हैं, जरूरी है, अगर आप obesity को, मोटापी को अपने से दूर रखना चाहते हो, ठीक है, अब देखो 7th में क्या है, जो हमारा last है, क्या है, what is food adulteration, name, some adulterants and the food items in which they are added, क्या बोले है, food adulteration क्या होता है, और कुछ नाम ऐसे बताओ, जिसमें food adulterant use किये जात हैं, क्या है, आपका answer, adding cheaper, low quality and harmful substances called adulterants to the food stuffs to earn more profit, it is called food adulteration, क्या बोल रहे हैं आपर, कि सस्ता, low quality का और नुकसान करने वाला substance खाने में डालना है, ताकि उसकी मातरा बढ़ाई जा सके, अपने फाइदे के लिए, इसको बोलते है, food adulteration, adulterated food is impure and unfit for consumption, और जो adulterated food रहता है, यह impure रहता है, बताओ, अच्छा नहीं रहता है, और इसे, यह खाने लायक भी नहीं रहता है, ठीक है, अब देखो, food item जिसमें adulterants मिला जाते हैं, milk में कौन-कौन से मिला जाते हैं, water, chemical like, urea and starch, जो बहुत खतरना है, शरीर के लिए, chili powder, chili powder में जो लाल, हमारे, जो mircher powder रहता है, उसमें क्या-क्या मिला जाता है, दोखो, brick powder, powdered pumpkin, इसमें जो eat, जो लाल कलर की eat रहती है, उसको piece के मिला देते हैं, यह तो जो pumpkin है, उसका powder बना कर मिला देते हैं, तो यह हमारे शरीक ले नुकसान दे रहती है, फिर क्या आपको आ परतन, कपड़े धुले जाते हैं, वो मिला देते हैं, या तो paper का pulp बना के, paper का एक तरीकर से गीला करके, उसको एक pulp बनाते हैं, और उसको मिला देते हैं, जो बहुती खतरना है, शरीर के लिए, rise, चावल में क्या मिलाते है, small white stones, छोटे-छोटे white color के पत्थर मिला देते है जिससे क्या होता है, वजन बढ़ जाता है, तो लेकिन यह हमारे खाने में आ जाए, हमारे दात के नीचे आ जाए, तो दात हिलने लगता है, किसी किसी का दात तूड़ी आता है, तो यह बहुत नुकसान दे, peanuts, peanuts पीनेट्स पी क्या मिलाते है, radish, pebbles और stones, peanuts में लाल पत्थर या stone मिला देते हैं, ठीके, ओके, तो आप समझ गए, क्या-क्या कैसी मिला जाता है, और क्या-क्या harmful है हमारे body के लिए, तो यहाँ पे हमारा chapter complete हुआ, अब इसको अच्छे से पढ़ लो, और learn कर लो, I hope यह आपको अच्छे से समझाओगा, मिलते हैं अगले video में, अगर अच्छे लगाए, तो अपने सभी दोस्तों के साथ शेर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, थैंक यू